जब पंधेरा हो जंगल में शेर खान घुमता है उसके हुरानिक की ताहड मोबी जुमता है ये है जांगो पूख ये ही है जांगो पूख ये ही है जांगो पूख पागीरा और बलूम अपने कर्दब दिखाए ये है जांगो पूख ये है जांगो पूख ये है जांगो पूख और ये मोगली के चलांग वुहू ये क्या है अच्छा तो उस तरफ है आवाज नीचे से आ रही है ये क्या तुम तो कोई और हो ओ माफ करना मुझसे कोई गलती हो गई हो कौन तुम भाई मैं हूं मोगली मैं तो बस ऐसे ही मजे कर रहा था पीछे देखो बीच में आने की आदर छोड़ दे पचाने के लिए शुक्रिया मैं तो डर गई थी हाँ अब तुम अपने दोस्तों के पास जा सकती हो अपना खैर रखना अब मैं जील के पास में दोस्तों से मिलने कैसे जाओंगी मेरे पंख आने में तो कई दिन लगते हैं माफ करना सब मेरी वज़ा से हुआ वैसे जील का है वहां उस पहाड़ी के पार जो बंजर इलाका है ठीक उसके बाद वाली जील गए हो कभी महां कहीं तुम शेर खान के हो बाग ना गवरामत मैं तुम्हें वहां ले जाओंगा हम मिलकर यह कर सकते हैं कि अधितन कहीं के कभी तो अपना खाना खुद ढूंड लिया कर धूंड यह था मेरा मतलब है जा रहा था अपनी गंदी जबान अपने मूह में रख तबाकी अपने आपको काबिल बना चल जा मेरे लिए कोई शिकार ढूंड गया फिर उसका बचाकुचा मैं तुझे चाटने के लिए दे दूंगा इस रास्ते नहीं जा सकते अरे कैसे नहीं जा सकते मुझसे नहीं होगा मैं यह चोटी सी दूरी भी पार नहीं कर पा रही एक आइडिया है बहुत अच्छे ऐसे चलती रहो लगता है शेर खान को आज डबल डबल लंच मिलेगा एक इंसानी बच्चा और साथ में बड़ा पक्षी तड़का मार के देखा कितने आसानी से कर लिया हमें खुद पर विश्वास रखना चाहिए इस बार तो मैं दो दो लगपीस लूँगा किसमत खुल गई टबाकी इस मोगली के बच्चे ने क्या कहा खुद पर विश्वास रखना चाहिए अब मुझे शेर खान की जरूरत नहीं है मुझे खुद पर विश्वास है इस शिकार को आज मैं ही लंच में खाऊंगा हमला करो अब तो उपर फस गये कब तक पेड़ पर बैठे रहोंगे नीचे तो आना ही पड़ेगा ना और मैं यहीं बैठा रहूंगा किस से बात कर रहा है गीदा किससे नहीं और हां सूरत से इस पकाऊं सूरत से कितना गरब है यह सब को पकाता है वहां मैं तो आपके लिए खाणहें लेने निकला था अब ही जाता हूँ चल जा अब मुझे मत पका चाता है कि नहीं अब जाता हूं बाच गए इस बार कहा जाओगे जल्दी हजा इंसानी बच्चे इस टेस्टी चीज़ को मैं खाऊंगा जहां जाएगी तेरे पीछ आऊंगा इसने भी जल्दी क्या है टबाकी ठोड़ मुझे मेरे पूछ के बाएं टूड़ी आएंगे बाल बच्ची मैं यह देखो यह का भेग दिया कांजाम बुरा होगा इंसानी चूसे बहुत बोलते हो तुम टबाकी अब यहां आराम कर ले तो चले मैं तो यह फस केया हूँ कोई मुझे बाहर निगालो कोई है बाहर मम्मी अगर पेट भरना है तो खुद ही महनत करनी पड़ेगी शेर खान बच्चा कोई मुझे यहां से निगालो यह तो टबाकी है अगर तु यहां से बखवास नहीं कर रहा होता तो मैं अभी शिकार कर रहा होता हूँ तफा हो जान नामा कूल हाथ वह ज्यादा दूर नहीं गए होंगे इस बार वो पक्षी मेरे पेट में जाएगा तीसरा हमला खतरनाख वाला और कितना दूर है चलने से अच्छा मुझे उड़ना लगता है पर आज तो मेरे पंक ही तूड़ गए इतना चलने की आदत नहीं है ना मुझे इसलिए कह रही हूँ वैसे मुझे नहीं लगता हमें ज्यादा दूर जाना है वो देखो वो रहे तुम्हारी जील जहां तुम्हारी दोस्त तुम्हारा इंतजार कर रहे है अब बचकर कहा जाएगी चिकन फ्राय तेरा स्वाद लाजवाब होगा है ना तुझे तुम्हें लंच के साथ साथ डिनर में भी खाऊंगा बिना नमक के हाँ जल्दी अपने दोस्तों को बुलाओ जब कोई हो गाई नहीं तो किसे बुलाएगी हाँ वैसे भी मैं छोड़ूंगा नहीं किसी को अब रहने दो क्यों चिल्ला कर अपना गला खराब कर रही हो मेरी लंच तु पर विश्वास करना बहुत अच्छी बात होती है तो इस पक्षी को खाने से पहले क्यों न थोड़ा अपनी भूख और बढ़ाई जाए तुमारी उंगलिया खाकर झाउ़। और वोग। है झाँ भाँ मदर जाओ मेरे दोसको मदद की जरूरत है वह शुक्रिया पहाडी से गिरता तो भरता बन जाता पता है उस मगरमच ने मेरे खा लिये तो तुम चल कर आई वह इतनी दूर हाँ पर अब मोगली को वापस चल कर अपने घर जाना होगा हरे नहीं मैं चला जाओंगा बस थोड़ होगी है हाँ लेकिन कोई मदद कर दे तो तुम घर जल्दी पहांच जाओंगे हूँ हाँ हुआ हु हुआ है हुआ हु हुआ कि दूर भाल प्रक रखोरदार बढ़े खस्ता हाल लग रहे हो व व ल मैं गिर गया था शेर खान जूट बोलना घुलत था टबाकी तुम तो शेर खान का शिकार चुरा रहे थे तुम्हारी कोशिश बेकार गए नहीं शेर खान वो जूटा है खुदी देखो वो हमारे दोस्ती में फूट डलवा रहा है तू अकेले ही शिकार को हजम करना चाहता था नहीं तो मैंने तो सोचा था मैं शिकार पकड़कर लाओंगा और हम दोनों मिलकर उसे खाएंगे हां नहीं नहीं शेर कान मेरे यकीन मान झाल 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 झाल